नमस्कार, मैं Akhilesh Baranwal एक बार फिर से अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम आपको बताएंगे कि अपने voter card में हम अपना नाम, जन्मतिथि, एड्रेस, मोबाइल नंबर या कोई भी गलती है या फिर बना नहीं है तो नया बना भी सकते हैं, या फिर कोई गलती है तो उसे सुधार भी सकते हैं। वैसे तो मैं ये सारा प्रोसेस लैपटॉप पे बताने वाला हूँ। यदि आपके पास लैपटॉप नहीं है तो कोई बात नहीं, मोबाइल में भी सेम प्रोसेस करते जाइएगा, आप भी फिर कर सकते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा बनेगा, इसके लिए मैं अपने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ। फास्ट कर, करने की वजह से हो सकता है हमारी आवाज़ भी उसमें आपको बदली हुई सुनाई दे, फिर भी आपको आशा है कि पूर्ण रूप से समझ में आएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ।
मैंने आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने voters dot E C I dot G O V dot in जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इसी पे आ जाओगे। अब यहाँ पर आप सभी को voter card से रिलेटेड कई सारी सर्विसेज देखने को मिलती हैं, जिसमें कि आपको एक नया voter id card बनाना हो, voter id card में करेक्शन करना हो या फिर voter id card को डाउनलोड करना हो। अब जैसे कि आप सभी को पता होगा कि voter id card के अंदर अगर हमें करेक्शन करना है तो इसके लिए यहाँ पर जो फॉर्म नंबर एट है, shifting of residence correction of entries in existing electoral roll replacement EPIC, ये जो ऑप्शन दिया गया है इसी ऑप्शन का हमें यूज़ करना है। अब अभी हम इस पोर्टल पर आए हैं इन सारी सर्विसेज को यूज़ करने के लिए हमारा जो अकाउंट है इस पोर्टल पर होना चाहिए, जिसके लिए हम लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब अगर आपके पास में अकाउंट नहीं होगा तो यहाँ पर आप सभी को एक साइन अप का ऑप्शन मिलता है जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप अपना जो अकाउंट है यहाँ पर अपनी जो इन्फॉर्मेशन है, अपना mobile number, email ID, अपना नाम फिल करके बना सकते हो। इसके बाद में अब हमें जो रजिस्ट्रेशन करते वक्त हमने अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी यूज़ किया था, ईपिक नंबर यानी कि voter ID card number register किया था, वो यहाँ पर हमें फिल करना है। पासवर्ड के सेक्शन में जो हमने पासवर्ड खुद से ही क्रिएट किया है वो पासवर्ड यहाँ पर हमें फिल करना है। इसके बाद में जो कैप्चा कोड आता है, इस कैप्चा कोड को कैपिटल स्मॉल जैसा भी है सेम इस बॉक्स में आपको फिल कर लेना है और रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब हमारे फोन पर एक ओटीपी आया है जिसको फिल करके यहाँ पर वेरीफाई लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो अब हम देखोगे कि पोर्टल के अंदर लॉगिन हो चुके हैं। सेम उसी तरीके का दोबारा से आप सभी के सामने इंटरफेस आएगा, जहां पर वोटर आईडी में करेक्शन करने के लिए आपको फॉर्म नंबर एट का जो ऑप्शन है इसी को सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर सेलेक्ट करते ही आप सभी से पूछा जाता है कि ये जो रिक्वेस्ट है करेक्शन की, आप खुद के voter id card में देने वाले हो या फिर आप कोई अदर इलेक्ट्रल है, आपके परिवार का कोई भी voter id card है उसमें करेक्शन करने वाले हो। तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पर अपना जो voter id card number है वो इंटर किया है तो यहाँ पर सेल्फ का जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करोगे। अगर आपको ध्यान नहीं है तो अदर इलेक्ट्रल वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करोगे। इसके बाद में आप सभी को अब ईपिक नंबर के सेक्शन में आप सभी का जो voter id card number है वो यहाँ पर कैपिटल लेटर्स में टाइप करना है। देन आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे हमने यहाँ पर सर्च के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारे voter id card के जो रिकॉर्ड्स हैं वो फाइंड हो चुके हैं, हमारा नेम आ चुका है। इसी के साथ में जिस भी स्टेट में हमारा voter id card रजिस्टर्ड है यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर सिलेक्शन का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करना है, ओके के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
देन आप सभी के सामने आपके वोटर आईडी कार्ड का जो पार्ट नंबर है, जो सीरियल नंबर है, वो नंबर यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब आपको यहाँ पर ये सेलेक्ट करना है कि आप अपने वोटर आईडी कार्ड में क्या करने वाले हो। अगर आप अपने वोटर आईडी कार्ड को किसी दूसरी लोकेशन में शिफ्ट करने वाले हो तो यहाँ पर आपको शिफ्टिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसी के साथ में अगर आपको अपने वोटर आईडी कार्ड में अपना नेम चेंज करना है या फिर आपको पिता का नाम चेंज करना है, डेट ऑफ बर्थ चेंज करना है, फोटो चेंज करना है या फिर आधार से लिंक करना है, एड्रेस चेंज करना है, तो इन सारे ऑप्शन के लिए correction of entries in existing electoral roll का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर ओके के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देखोगे कि आज की डेट में फॉर्म नंबर एट भरना काफ़ी आसान हो चुका है। मोस्टली जो इन्फॉर्मेशन है आपके वोटर आईडी कार्ड से ऑटोमेटिक फेच हो चुकी है। यहाँ पर आपको सिंपल नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि आपको आधार नंबर भी वोटर आईडी कार्ड से लिंक करने के लिए बोला जा रहा है, जो कि यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर भी साथ ही के साथ लिंक करना चाहिए। और यहाँ पर हम आधार नंबर फिल करेंगे। इसके बाद में आपसे पूछा जाता है कि आप अपने वोटर आईडी कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक करना चाहते हो, तो मोबाइल नंबर भी आज की डेट में वोटर आईडी कार्ड से लिंक होना ज़रूरी है, जो कि यहाँ पर आपको सबसे पहले तो बताना है कि मोबाइल नंबर आपका खुद का है या फिर आपके फादर का है, मदर का है। अब मोबाइल नंबर को फिल करने के बाद में आपको यहाँ पर ईमेल आईडी का भी ऑप्शन मिलता है, जिसपे आप क्लिक करोगे आपकी जो ईमेल आईडी खुद की होगी, सेल्फ के ऑप्शन पर क्लिक करना है, अपनी जो जीमेल आईडी है इसको फिल कर लेना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप सभी के सामने वोटर आईडी कार्ड में आपको क्या इन्फॉर्मेशन चेंज करना है, यहाँ पर आपको सबमिट करने का ऑप्शन मिलता है, जिसमें कि आप देखोगे कि करेक्शन हम कर रहे हैं तो करेक्शन का जो ऑप्शन है अभी सेलेक्ट है और यहाँ पर क्या करेक्शन आप करना चाहते हो, जैसे कि मैंने ऑलरेडी बता रखा है, नेम, जेंडर, डीओबी या फिर रिलेटिव टाइप, जैसे कि कोई भी महिला है वो अपने फादर की जगह अपने पति का नाम ऐड कर रही है तो वो भी यहाँ पर कर सकती है। रेसिडेंस का नेम हो गया, एड्रेस हो गया, इसी के साथ में मोबाइल नंबर या फिर फोटो। तो जो भी इंफॉर्मेशन आप चेंज करना चाहते हो, ध्यान रखना है कि एक साथ में मैक्सिमम आप चार कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो, यानी कि चार तरीके की जो इन्फॉर्मेशन है वो चेंज कर सकते हो। तो केवल हमें अभी जैसे कि डीओबी चेंज करना है तो डीओबी के ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया है। तो अब आप देखोगे कि नई जो डेट ऑफ बर्थ है जो भी हम अपने वोटर आईडी कार्ड में रखना चाहते हैं, यहाँ पर सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है, जिसमें कि ईयर सेलेक्ट करोगे, मंथ सेलेक्ट करोगे, इसके बाद में डेट को चूज कर लेना है और सेलेक्ट डॉक्यूमेंट के सेक्शन में आना है। अब जैसे कि हम डेट ऑफ बर्थ चेंज कर रहे हैं तो डेट ऑफ बर्थ में कई सारे डॉक्यूमेंट हैं जो कि आप एज ए प्रूफ के दे सकते हो, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, आपका पासपोर्ट हो गया, इसी के साथ में PAN card, driving licence, high school की मार्कशीट। तो ये सारे डॉक्यूमेंट है। कुछ अदर भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिखाए गए हैं, आपके पास में जो भी अवेलेबल डॉक्यूमेंट है आपको चूज कर लेना है। और मोस्टली लोगों के पास में आधार तो अवेलेबल ही होगा, तो हम यहाँ पर आधार का सिलेक्शन करते हैं। तो अब हमें यहाँ पर चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जहाँ पर भी डॉक्यूमेंट हमने सेव करके रखा है वो हमें सेलेक्ट करना है। ध्यान रखना है कि यहाँ पर आप अपने आधार को अगर यूज कर रहे हो तो आधार कार्ड की जो डिजिटल कॉपी है जो ऑनलाइन आप डाउनलोड करते हो जिसमें कि पासवर्ड लगा होता है, पासवर्ड प्रोटेक्टेड फाइल यहाँ पर अपलोड नहीं करनी, नहीं तो आपका जो करेक्शन है वो नहीं हो पाएगा, आपकी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाएगी। मैंने यहाँ पर आप देखोगे कि आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लिया है। अब नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने डिक्लेरेशन का पेज आ चुका है जहाँ पर डेट पहले से दर्ज है। प्लेस के सेक्शन में आपको अपने शहर का जो नेम है टाइप कर देना है। इसके बाद में ये जो कैप्चा कोड आता है, इस कैप्चा कोड को सेम इस बॉक्स में आपको इंटर करना है और यहाँ पर आप सभी को प्रीव्यू एंड सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि फॉर्म नंबर एट पहले जैसे हम फिजिकल भरते थे उसी तरीके से आप देखोगे कि डिजिटल तरीके से फॉर्म हमारा भर करके आ चुका है। सारी चीज़ें कंप्यूटरीकृत जिस तरीके से हमने फिल की हैं आ चुकी हैं। ध्यान रखना है यहाँ पर आपको एक बार अच्छे तरीके से इन सारी इन्फॉर्मेशन को मिलान कर लेना है। सारी चीज़ें आपको सही लगती हैं तो नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन दिया गया है जिस पर आप क्लिक करोगे पॉपअप आएगा, यहाँ पर यस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि हमारे वोटर आईडी कार्ड का जो करेक्शन की रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर दर्ज हो चुकी है। जैसे दर्ज होगी तो आप सभी के सामने एक रेफरेंस नंबर जनरेट होकर के आ जाता है। आपको क्या करना है, ये जो रेफरेंस नंबर है अपने पास में नोट करके रख लेना है। अब यहाँ पर वोटर आईडी करेक्शन की जो रिक्वेस्ट है दर्ज हो चुकी है। जैसे गवर्नमेंट की तरफ से वेरीफाई किया जाएगा उसके बाद में आपका जो वोटर id card है करेक्शन हो जाएगा। आप अपने voter id card की एक डिजिटल कॉपी डाउनलोड कर सकते हो और फिजिकल आपका जो voter id card है कई सारे स्टेट के अंदर करेक्शन होने के बाद में आपके घर के पते पर सेंड कर दिया जाता है। इनकेस अगर आपको प्लास्टिक का पीवीसी कार्ड नहीं मिलता है तो यहाँ पर आप ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पे आ सकते हो। आपको अपना जो रेफरेंस नंबर है वो टाइप करना है, स्टेट चूज करोगे, सर्च करोगे तो आपका जो करंट स्टेटस है वो देखने को मिल जाएगा।
आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा और यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो और लोगों के भी साथ शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि अगर हम ऐसे ही कोई जानकारी अपने चैनल पर अपलोड करें तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। धन्यवाद।